नमस्कार, News Yug में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पूजा प्रथम।
सिरोही के गुडा और नवारा गांव में बिजली के लटकते तार दे रहे हैं हादसे को न्योता। जी हां, बिजली विभाग की लापरवाही से ग्रामीणों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। कई जगह लटके बिजली के तारों से करंट आने की जानकारी मिल रही है। गुड़ा गांव के समाज सेवी चुनीलाल प्रजापत ने बताया कि बस स्टैंड तालाब के पास स्थित बिजली ट्रांसफार्मर में चारों ओर तार नीचे लटक रहे हैं। साथ ही पास मुख्य केबल पूरी तरह क्षतिग्रस्त है, जिससे कभी भी हादसा हो सकता है। साथ ही रमेश लोहार के घर के सामने बाणेश्वरी माताजी के मंदिर समीप स्थित बिजली पोल से लगातार करंट जारी है और सरकारी स्कूल भवन के ऊपर होकर बिजली की मुख्य लाइन जा रही है, जो हादसे को खुला न्योता दे रही है। गांव के समाज सेवी पूर्णिमा ग्रुप के तेजाराम प्रजापत ने बताया कि आबादी क्षेत्र में बिजली ट्रांसफार्मर होने से हमेशा हादसों की आशंका बनी रहती है और चारों ओर जाली के अभाव में पशु कभी भी करंट के चपेट में आ सकते हैं। पूर्व सरपंच नरपत सिंह देवड़ा ने बताया कि गुड़ा और नवारा गांव में बिजली विभाग की लापरवाही सामने आ रही है। साथ ही लोगों ने बताया कि दोनों गांव में लाइनमैन बहुत ही कम आते हैं और निजी आदमी ज्यादातर बिजली पोल पर काम करते हैं और लोगों से मन मांगी राशि वसूल कर रहे हैं। लाइनमैन की लापरवाही से आम जन ठगा जा रहा है।
फिलहाल के लिए समाचारों में इतना ही। बाकी खबरों के अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए खबरों का युग News Yug.